दोस्तो अपने सौमे टेस्ट मैच में जिस तरह विराट कोली बोल्ड हुए उसके बाद खुद विराट कोली भी काफी हैरान थी और मैदान के बाहर कप्तान रोई शर्मा का रियाक्शन भी देखने वाला था दरसल शर्लंका के किलाफ पहली पारी में सेट होने के बाद विराट कोली 76 गिंदों में 45 उनर बना कर क्लीन बोल्ड हो गए उन्हें लसित एबुल देनिया ने अपनी गिन पर चक्मा दिया जिससे किंग कोली पूरी तरह से बीट हो गए और अपना विगर गवा बैठे आउट होने के बाद कोली काफी हराम थे कि यहां वैग कैसे चक्मा खा गए हैं और पवेलिये लाटकर भी वैग काफी उदास नदर आ रहे थे कोली के आउट होने के बाद रोईच शर्मा का रियाक्शन भी सामने आया तब कप्तान रोईच शर्मा भी कोली के आउट होने पर काफी जादा निराश दिख रहे थे क्योंकि हर कोई चाहता है कि कोली अपने सौवें टेस्ट मैच में शतक ठोक कर ऐसे यादगार बनाएं